Hello everyone, welcome to Chemistry Academy. आज theory through problem for JEE advanced में हम लोग एक बहुत ही छोटी सी बट कंफ्यूजिंग सी कॉन्सेप्ट डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका नाम है neighbouring group participation. यह न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशंस वगैरह में हमें देखने को मिलती है और काफ़ी टाइम बच्चे इसलिए कंफ्यूज होते हैं कि कब हमें NGP लगाना है, लगाना है तो कहाँ अटैक करना है, इसका इफेक्ट क्या होगा। तो ये एक छोटी सी कॉन्सेप्ट कई बार आने पर, और आई भी है रिसेंट दो तीन साल के दौरान भी NGP पर क्वेश्चन आया है, है ना। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सी कॉन्सेप्ट हम एक कंसाइज तरीके से क्वेश्चंस के थ्रू आज डिस्कस करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। हाँ, शुरू करने से पहले मैं आपको एक बार दोबारा याद दिला दूं कि अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो, आप पूरे समय से देखें, और अगर आपको हमारे चैनल से किसी भी प्रकार की हेल्प मिल रही हो तो do not forget to hit the like button, do share and subscribe our channel right away. Which will show greater degree of retention of configuration on hydrolysis. देखिए, RETENTION OF CONFIGURATION hydrolysis करने पर मतलब सब्स्टिट्यूशन की बात कर रहा है। ये क्लोरीन जाएगा और वाटर या OH आएगा, इस चीज को ही बात कर रहे हैं हाइड्रोलिसिस रिएक्शन के तौर से। अब हाइड्रोलिसिस दो तरीके से हो सकता था, या तो रिएक्शन हुई होती SN1, राइट, या तो रिएक्शन SN1 होती, और SN1 होती तो हम कहते कि रेसिमाइजेशन मिलेगा, है ना। जो कायरल सेंटर है वहां से क्लोरीन गया, कार्बोकैटायन बना, कार्बोकैटायन पर इक्वल प्रोबेबिलिटी ऑफ अटैक, इसलिए रेसिमाइजेशन मिलेगा। दूसरा हम कह रहे हैं SN2, SN2 में आपको इन्वर्जन मिलेगा। इन्वर्जन मतलब जहां क्लोरीन है, जो कॉन्फ़िगरेशन है उससे इन्वर्टेड कॉन्फ़िगरेशन आपको मिलेगी, तो आप उसे कहेंगे SN2। लेकिन हमसे सवाल तीसरा ही पूछा जा रहा है कि रिटेंशन की बात करिए, तो रिटेंशन के लिए एक होती है रिएक्शन जिसे हम कहते हैं SN NGP, मतलब neighbouring group participation, या एक होती है SNI intramolecular. ये जो दो रिएक्शंस हैं इनमें रिटेंशन मिलता है। SNI तो बहुत ही स्पेसिफिक होती है, वो यहाँ नहीं है। That is a reaction of alcohol with SOCl2, Darzens reagent, वो एक अलग ही रिएक्शन है। ये जो SN NGP है, ये SN NGP हमारे इस सवाल की रूट कॉज होने वाली है। ये टू टाइम्स SN2 है बेसिकली, ठीक ना। What is SN NGP, इसको मैंने यहाँ समझाया है, ठीक। अब देखिए, ये जो क्लोरीन है, इस क्लोरीन में ये कार्बन जहां या क्लोरीन अटैच है, कायरल सेंटर है, है ना। इसकी एक कोई फिक्स कॉन्फ़िगरेशन हम अज्यूम कर लें कि इसकी मान लीजिए आर कॉन्फ़िगरेशन है।
अब मेरी एक्सपेक्टेशन ये है कि अगर मैं इसे, ये मेरा एक्सपेक्टेशन है, ये एक्चुअल है ये नहीं मैं कह रही हूँ, अगर मैं इसे एक्वस NaOH माइनस में डालूं, ठीक, तो एक्वस NaOH माइनस की जो रिएक्शन होगी वो SN2 है। तो अगर मैं इसे मानती कि ये आर कॉन्फ़िगरेशन का कंपाउंड है, तो अगर ये SN2 के रास्ते चलता तो मुझे यहाँ पर C H O H C H three जो है ये एस कॉन्फ़िगरेशन में मिलना चाहिए था, ये मेरी एक्सपेक्टेशन है। और रेट जो मेरा एक्सपेक्टेड था मान लीजिए वो के वन था, with K one rate constant, ये मैंने सोचा कि ये रिएक्शन होगी तो ऐसे होगी, ठीक। और मेरी ऑब्जर्वेशन जो है वो ये है, ठीक, ऑब्जर्वेशन बिल्कुल ही अलग जा रही है। This track is my observation. Now what is observation? Observation हमने ये करा कि इस पर्टिकुलर कायरल सेंटर की यही रिएक्शन आपने क्योंकि, अ, हाइड्रोलिसिस की बात करी है तो OH, तो उस केस में न्यूक्लियोफाइल OH है, तो यहाँ जो कॉन्फ़िगरेशन है वो मुझे आर की आर ही मिल रही है। कैसे? तो देखिए मॉलिक्यूल के अंदर ही अंदर अगर कोई न्यूक्लियोफिलिक सेंटर हो, जैसे ये रहा, ये अंदर ही अंदर एक न्यूक्लियोफाइल है, ये न्यूक्लियोफाइल कंसिडरेबली स्ट्रांग होने चाहिए इतने कि ये SN2 करने की काबिलियत रखते हैं, है ना। अब बहुत सारे हो सकते हैं, ऐसा नहीं कि सल्फर ही हो, ये सल्फर हो सकता है, ये नाइट्रोजन हो सकता था, एक हेलोजन्स होते हैं, तो, अ, काफ़ी सारे केसेस ये हो सकते थे। इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल में हमने सल्फर को देखा। Sulphur being less electronegative large, uh, atom is a very good donor of lone pair, बहुत अच्छा न्यूक्लियोफाइल है, SN2 कराता है। इसने ऐसे अटैक किया इंट्रामोलिकुलरली, अब तीन की रिंग बन रही है, ये देखिए तीन की रिंग, स्ट्रेन रिंग, ये Cl यहाँ से हट गया, ठीक, ये Cl यहाँ से हट गया, तो ये तीन की रिंग बनी और इस स्टेज पर एक बार SN2 हो गया, और SN2 हुआ तो पहला इन्वर्जन यहाँ आपको मिल चुका है, है ना, फर्स्ट इन्वर्जन हमें यहीं पर मिल चुका है। और इस फर्स्ट इन्वर्जन का नतीजा ये है कि कॉन्फ़िगरेशन पलट चुकी है हमारे कायरल सेंटर की, ठीक, इस सेंटर की कॉन्फ़िगरेशन पलट गई है। अब जब दूसरा न्यूक्लियोफाइल दोबारा इसी कायरल सेंटर पर अटैक करेगा, हो सकता है वो SN2 हो, हो सकता है वो हो तो SN2 but more substituted centre पर अटैक कर रहा हो, दोनों पॉसिबिलिटी हैं, है ना। SN2 जब इस साइक्लिक थ्री मेंबर रिंग पर होगा तो दो केसेस हैं, या तो वो इस CH2 पर अटैक करे या इस CH पर।
अगर वो इस सी एच पर अटैक कर रहा है तो हम कहेंगे कि it is S N one like S N two. S N one like मतलब it is attacking on more substituted carbon, but fundamentally it is S N two, back side attack होगा। तो यहाँ आपको सेकेंड टाइम इन्वर्जन देखने को मिल गया। अब अगर आपने दो बार छतरी पलट दी, एक बार इनसाइड आउट फिर एक बार इनसाइड आउट, तो आप जहाँ थे वहीं लौट आएँगे। ये फर्स्ट कॉन्फ़िगरेशन आर थी, यहाँ एस हुई, फिर पलटी आर हो गई, तो यहाँ आपको जो है रिटेंशन देखने को मिला। ना सिर्फ रिटेंशन, अगर मैं कहूँ कि ये रिटेंशन जो है मुझे विथ रेट कांस्टेंट के टू के साथ देखने को मिला, तो एक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, ऑब्जर्वेशन और होती है कि ये के टू रेट कांस्टेंट के वन से बहुत ही बड़ा होता है। तो जहाँ भी NGP देखने को मिलती है रेट अनएक्सपेक्टेडली हाई होता है, और जो है कायरल सेंटर अगर हो रहा हो उसमें शामिल, तो उस पर आपको RETENTION OF CONFIGURATION देखने को मिलेगा। करेक्ट। हाँ, ये ज़रूर है कि आपको ये पहचानना आना चाहिए कि मॉलिक्यूल के अंदर ऐसे कौन से न्यूक्लियोफाइल हैं जो NGP कॉज कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे हैं, फिर भी जैसे सल्फर आर, सल्फर एच या सल्फाइड, ये सल्फर के केसेस हो गए। It could be a case of C O H, it could be a case of C O O R, it could be a case of O minus. ठीक, हो सकता है एन आर टू हो, एन एच टू हो, एन एच आर हो। ठीक, हेलोजेंस कारण बन सकते हैं NGP का, क्लोरिन हो, ब्रोमिन हो, आयोडीन हो, ये सब। लेकिन ध्यान रखें न्यूट्रल जो ऑक्सीजन होगी ओ एच और ओ आर, ये दोनों जो हैं ये NGP नॉर्मली नहीं देते, एटलीस्ट हमारे सिलेबस में तो ये लोग NGP नहीं देते। यस, अगर हम एडवांस केमिस्ट्री की बात करें तो एक सर्टन रिंग की साइज पर डिपेंडेंट ही NGP दे सकते थे, लेकिन हमारे सिलेबस में इनका NGP का केस नहीं है। बहुत पहले सब्जेक्टिव जब एग्जाम हुआ करती थी इस पर क्वेश्चन आया है। इसके अलावा NGP C H double bond C H two दे सकता है, पी एच दे सकता है, ठीक, C triple bond C H दे सकता है। ये सारे तरह के ग्रुप्स अगर मॉलिक्यूल के अंदर प्रेजेंट हैं तो ये as a intramolecular nucleophilic substitution के थ्रू NGP का कारण बनते हैं। तो ये सल्फर की जगह इनमें से कोई सा भी ग्रुप प्रेजेंट हो तो वो इसी तरह की नेट रिएक्शन दिखाएगा और हमें इस कायरल सेंटर पे रिटेंशन मिलेगा with extreme high rate than our expected rate of K one. ठीक, तो ये होती है NGP. ये मैंने यहाँ एक, एक शॉर्ट नोट भी लिख दिया है आपके कंफर्ट के लिए कि neighboring group participation, इसका एक दूसरा नाम भी, अ, होता है जो हमने यहाँ लिखा है, it is also known as anchimeric assistance. Okay, anchimeric assistance का अर्थ होता है पड़ोसी की help, help of the neighbour.
NGP increases the rate multiple fold times, and if it happens at chiral center, then the configuration of such center will remain same due to 2 times SN2 at such positions. खास बात यह है कि important note, oxygen being highly electronegative act as a weak nucleophile and thereby do not participate in NGP except when it is O minus और O del minus. इन दो केसेस में करेगा। जैसे ये COOH और COOR जो मैं कह रही हूँ ना, ये असल में रेजोनेंस की वजह से O minus है, इस O पे डेल माइनस है, तो ये डेल माइनस NGP करेगा, O माइनस NGP करेगा। बट अगर आपने न्यूट्रल ऑक्सीजन की बात की होती तो ये NGP नहीं करेंगे। क्लियर? आइए इस क्वेश्चन पर आते हैं। तो अब आप देखो कि यहाँ पर ये ग्रुप है, ठीक। हाँ, एक पॉइंट और कि NGP में ये जो इंट्रामोलिकुलर अटैक जब होता है इस तरीके से, तो जो रिंग का फॉर्मेशन होना चाहिए वो three to, uh, five, sorry, three to six member होना चाहिए। जो रिंग फॉर्मेशन हो वो three to six member formation हो तो ये पॉसिबल हो जाती है NGP. नॉर्मली आपको 3 और 5 की रिंग सबसे ज़्यादा कॉमन मिलेगी, अ, 4 और 6 यूजुअली इफेक्टिव नहीं देखने को मिलती है। ठीक, थियोरेटिकली हम कहें तो 3 to 6, practically it is 3 to 5, rather 3 and 5 membered rings should be there. ठीक, अब ये सल्फर जरा देखिए, it is such a suitable position for NGP. ये यहाँ से ऐसा अटैक करे 3 मेंबर रिंग, तो यहाँ बिल्कुल NGP होगी। NGP neighbouring group participation in SN2, इससे रेट बढ़ने वाला है। ये जो ऑक्सीजन है न्यूट्रल है, OET है, तो इसमें NGP नहीं होगी, और अगर नहीं होगी तो हमें एक्सपेक्टेशन विद दिस इसका रेट बहुत ही कम मिलने वाला है, ये कहीं दौड़ में नहीं है। Same here, it is a case of no NGP, intramolecular कोई न्यूक्लियोफाइल नहीं है। This is rather yes a possibility of SN1 हो सकती है, लेकिन still not as fast and as competent as NGP, and therefore due to NGP answer of question number 2 is A. 5. Question number 5 is again an example of NGP. फिर से ये एक NGP का ही क्वेश्चन है, और यहाँ पर ये नाइट्रोजन जो है ना, ये, अ, NGP कर रहा है, इंट्रामोलिकुलर 3 मेंबर रिंग यहाँ पर बन जाएगी जब अटैक करेगा। इस सवाल में एक और चीज जो देखने लायक है कि the major product of the reaction is, जब भी ये शब्द आए ना मेजर, यस एक रिएक्शन जो होती है उसमें एक से ज्यादा, अ, नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स बन सकते हैं, बट जब ये मेजर आता है तो आपको जो ज्यादा बन रहा है सिर्फ उसको एक आंसर करके क्वेश्चन को क्लोज करना है। इवन इफ द, अ, जो अमाउंट होगा मेजर और माइनर का वो अगर, फिफ्टी वन और फोर्टी नाइन परसेंटेज टाइप भी अगर है तो भी आप 51 को मार्क करके क्लोज कर देंगे। इस तरीके से आप इन मेजर प्रोडक्ट वाले रिएक्शंस को या क्वेश्चंस को डील करते हैं, राइट। आइए अब शुरू करते हैं। इस क्वेश्चन में हमारे पास क्या-क्या चीजें दी हुई हैं। इस क्वेश्चन में हमारे पास नाइट्रोजन से अटैक दिया है। ये देखिए यहाँ अपन ने नाइट्रोजन से इंट्रामोलिकुलर SN2 अटैक दिया। अब रिएक्शन दी है एक्वस KOH के साथ, तो यस इस पर्टिकुलर जगह पर there are two leaving groups, है ना। इस जगह पर हम देखें तो NET2 जो है वो लीविंग ग्रुप है, और इस जगह पर अगर मैं देखूं तो मेरे पास एक क्लोरीन जो है ये लीविंग ग्रुप है। इन दोनों में से ये जो है ये बैड लीविंग ग्रुप है और ये जो है ये कंपैरेटिवली गुड लीविंग ग्रुप है। ये गुड लीविंग ग्रुप को मेरे को हटाने को दो लोग अवेलेबल हैं, एक इंट्रामोलिकुलर नाइट्रोजन और एक इंटरमोलिकुलर OH माइनस, राइट। दो लोग अवेलेबल हैं, बाहर से OH माइनस आकर इस क्लोरीन को डिस्प्लेस करे या अंदर ही अंदर ये नाइट्रोजन डिस्प्लेस करे। इंट्रामोलिकुलर का रेट होगा फास्ट, तो इसकी कंपैरिजन में ये अभी भी जो इंट्रामोलिकुलर नाइट्रोजन है ये फास्ट डिस्प्लेस कर रहा है, इसने अटैक कर देना है। ये अटैक भी SN2 ही होगा, ये जब अटैक करेगा तो SN2 होगा और इसलिए इस जगह पर इन्वर्जन एक बार हो जाना है। अब देखिए इस इन्वर्जन को अपन ने यहाँ कैसे रिप्रेजेंट करा है। इस जगह पर ये वेज और यह डैश है ना, लेकिन अपसाइड। अब जब ये नाइट्रोजन ऊपर से आएगा, क्लोरीन गया, तो ये दोनों डाउन साइड आ गए, ठीक। और ये जो तीन मेंबर की रिंग बनी नाइट्रोजन पे पॉजिटिव, ये अजीर अजीरिडीन, तो इसको हम कहेंगे अजीरिडीनियम, ठीक, नाइट्रोजन पे पॉजिटिव ये तैयार हुई। अब मेरे पास यहाँ दो कार्बन्स अवेलेबल हैं जिस पर अब बाहर से OH माइनस अटैक करे। अब OH माइनस अटैक करे और N प्लस को लीव करे, क्योंकि ना N प्लस जो है ये हो गया अब गुड लिविंग ग्रुप। ये गुड लिविंग ग्रुप क्यों बन गया? क्योंकि नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज है, तो it will act as a good leaving group. मेरे पास दो पोजीशंस अवेलेबल हैं। मैं जस्ट अपने नाम देने के लिए I want to name them से एक को मैंने नाम दे दिया कि this is carbon number A और this is carbon number B. Carbon A पर जब अटैक हो रहा है तो देखिए ये यहां से चला गया और ये जो कार्बन नंबर ए पर अटैक से ऐसा लग रहा है जैसे रीअरेंजमेंट हो गया, क्योंकि ओरिजिनली कार्बन ए पर NET2 था और बी पे क्लोरीन, लेकिन इस प्रोडक्ट में कार्बन नंबर ए पर OH आ गया और बी पर NET2 आ गया। तो ऐसा लगता है देखकर कि क्या यहाँ कोई रीअरेंजमेंट हो गया है। हाँ, इसे रीअरेंजमेंट कह सकते हैं, लेकिन थ्रू NGP ही है, नेबरिंग ग्रुप ने पार्टिसिपेट करा है। अब यहाँ आइए, अगर कार्बन बी पर अटैक होता है तो ये प्रोडक्ट बनता है।
यहाँ दोबारा SN2 अटैक इस कायरल सेंटर पर हुआ है, ठीक, यहाँ पर फिर से कार्बन बी पर SN2 हुआ, तो इसकी कॉन्फ़िगरेशन देखिए ओरिजिनल ET और H और इसकी ET और H की पोजीशन एक जैसी आ गई है, है ना। तो वापस अटैक से ये दोनों ओरिजिनल पोजीशन पर आ गए हैं और ये N E T two, N E T two अपनी जगह लौट गया है, ठीक। अब इन दोनों में से हम मेजर किसको रिगार्ड करें, तो देखिए होता है, अ, अल्टीमेटली ये अटैक भी SN2 ही है, और जब अटैक SN2 है तो लेस स्टेरिकली हिंडर्ड पर अटैक का चांस ज्यादा होगा, है ना। लेस स्टेरिकली हिंडर्ड पर अगर अटैक का चांस ज्यादा होगा as compare to this one, कि बी पर अटैक करे उससे ज्यादा ए पर अटैक करे, तो ये प्रोडक्ट जो है वो मेजर बनेगा और ये प्रोडक्ट जो है ये माइनर बनता है। बनेगा तो जरूर, हम मना नहीं कर रहे हैं, मेजर ये बनेगा। इसका मतलब है कि हम यहाँ पर जब आते हैं तो हमें आंसर ढूंढना है। अब हम देखते हैं कि इनमें से कौन से हमारे आंसर्स हो सकते हैं। तो ये देखिए, इसको मैं ओरिजिनल जो हमने जैसा नाम दिया था उस हिसाब से ये ए है और ये बी है। तो यहाँ ए पर ही कंटिन्यू हुआ और बी पर ओ एच आ गया, ए बी, तो ये तो माइनर है, इसमें भी ऐसा ही लग रहा है, सिर्फ इसका इनैंशियो ही लग रहा है, तो ये भी माइनर है, तो ये दोनों आंसर नहीं है। अब यहाँ पर हम देखें तो ये ए है, है ना, जिस पर, अ, ओ एच आ चुका है, और ई टी और एच वाला कार्बन जो है बी है। इन्होंने उल्टा प्रेजेंटेशन कर दिया तो हमें देखने में उल्टा लग सकता है, बाकी this is how it is position. अब ये जो दोनों है ये इनैंशियोमर है, देखो ई टी और एच की सिर्फ पोजीशन ही बदली है, है ना, अदरवाइज दे आर सेम। हाँ, तो इनमें प्रायोरिटी देते हुए अगर हम नाम देना चाहें तो फर्स्ट प्रायोरिटी इसको जाएगी, सेकंड प्रायोरिटी इस ग्रुप को जाएगी क्योंकि OH है, थर्ड प्रायोरिटी इसको जाएगी। तो 2D में अगर हम एरो घुमाएं, first second third S arrow घूम रहा है, तो इसकी रिपोर्टिंग S होगी if the lowest priority group is on dash which is in this. If the lowest is not on dash then assume it to be dash, bring it by exchange to dash. ये एच को मैंने ET से एक्सचेंज कर लिया, प्रायोरिटी का जो प्रेफरेंस ऑर्डर है वही रहेगा, तो ये भी एस घूमेगा बट आफ्टर वन एक्सचेंज, तो you will report it as R. तो ये दोनों इनैंशियोमर है, एक एस और एक आर। इसकी भी हमें कॉन्फ़िगरेशन निकाल लेनी चाहिए। तो यहाँ पर हम कॉन्फ़िगरेशन निकालेंगे तो ये हमारा फर्स्ट प्रायोरिटी ग्रुप, ठीक। If this is our first priority group, then this is our second and this is our third priority group. So first, second and third. So this is coming S configuration. Thus answer C is our major product.
ठीक, आया समझ में? अगर यही reaction, if the same reaction would have been in place of, uh, OH minus, अगर ये वाटर से कराई गई होती, ठीक, तब जो है वो अटैक, uh, SN1 या मोर कार्बोकैटायन जो होता वहां पर अटैक करता। ठीक, तो अगर इन दोनों को मैं X और Y नाम दे दूं तो जब वाटर है तो X इज मेजर, तब X जो है वो मेजर प्रोडक्ट बनेगा क्योंकि वाटर वीक न्यूक्लियोफाइल है और वो मोर प्लस वाली साइड पर अटैक करेगा। OH minus being a strong nucleophile, SN2 attack करेगा और आंसर A से मेजर बनाएगा, A पर अटैक करेगा। ठीक है, अगर OH माइनस है तो हमारा answer Y is major. Is that clear? ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। मैं आपको एक बार दोबारा याद दिला दूं कि अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो, आप पूरे समय से देखें, और अगर आपको हमारे चैनल से किसी भी प्रकार की हेल्प मिल रही हो तो do not forget to hit the like button, do share and subscribe our channel right away. Thank you.